यूपी स्थापना दिवस भाग छः, चौबीस जनवरी। भूगोल में यूपी, गंगा के मैदान का एक भाग यूपी भारत के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित है। प्रदेश के उत्तरी व पूर्वी भाग की तरफ पहाड़, पश्चिमी व मध्य भाग में मैदान है। उत्तर में हिमालय। यह क्षेत्र बहुत ही ऊंचा नीचा भूभाग है। अब उत्तरांचल में है, जिसकी स्थलाकृति बदलाव युक्त है। समुद्र तल से ऊंचाई 300 से 5000 मीटर व ढलान 150 से 600 मीटर है। मध्य में गंगा का मैदानी भाग अत्यंत ही उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र है, जिसकी स्थलाकृति सपाट है, जहाँ अनेक तालाब, झीलें और नदियाँ हैं। इसका ढलान दो मीटर है। दक्षिण का विन्ध्याचल क्षेत्र पठारी क्षेत्र की स्थलाकृति पहाड़ों, मैदानों और घाटियों से घिरी हुई है। यहाँ पानी कम मात्रा में उपलब्ध है। जलवायु मुख्यतः उष्णकटिबंधीय मानसून की है, परंतु समुद्र तल से ऊंचाई बदलने के साथ इसमें परिवर्तन होता है। उत्तर प्रदेश ८ राज्यों उत्तराखण्ड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखण्ड, बिहार से घिरा राज्य है। उत्तर प्रदेश का राजकीय खेल हॉकी है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख भूगोलीय तत्व भू आकृति। उत्तर प्रदेश को दो विशिष्ट भौगोलिक क्षेत्रों, गंगा के मध्यवर्ती मैदान और दक्षिण उच्च भूमि में बांटा जा सकता है। मैदान अधिकांशतः गंगा व उसकी सहायक नदियों से लाए गए जलोढ़ से बने हैं। अधिकांश हिस्सों में उतार चढ़ाव नहीं है। मैदान बहुत उपजाऊ है, पर ऊंचाई में कुछ भिन्नता है। पश्चिमोत्तर में 305 मीटर और सुदूर पूर्व में अट्ठावन मीटर है। गंगा के मैदान की दक्षिणी उच्च भूमि अत्यधिक विच्छेदित और विषम विंध्य पर्वतमाला का एक भाग है। सामान्यतः दक्षिण पूर्व की ओर उठती चली जाती है। ऊंचाई कहीं कहीं से 305 मीटर से अधिक होती है। नदियाँ उत्तर प्रदेश में गंगा, यमुना, बेतवा, केन, चंबल, घाघरा, गोमती, सोन आदि मुख्य नदियाँ हैं। प्रदेश के विविध भागों में प्रवाहित होने वाली इन नदियों के उद्गम स्थल भी भिन्न भिन्न हैं। हिमालय पर्वत से निकलने वाली नदियाँ, गंगा के मैदानी भाग से निकलने वाली नदियाँ, दक्षिणी पठार से निकलने वाली नदियाँ बेतवा, केन, चंबल आदि प्रमुख हैं। झील उत्तर प्रदेश में झीलों का अभाव है। यहाँ की अधिकांश झीलें कुमाऊं क्षेत्र में है। भूगर्भीय शक्तियों के भूमि के धरातल में परिवर्तन हो जाने के परिणाम स्वरूप निर्मित हुई हैं। नहर नहरों के वितरण एवं विस्तार की दृष्टि से उत्तर प्रदेश का अग्रणीय स्थान है। यहाँ की कुल सिंचित भूमि का लगभग 30 प्रतिशत भाग नहरों से सिंचित होता है। यहाँ की नहरें भारत की प्राचीनतम नहर नहरों में से एक हैं। अपवाह यूपी राज्य उत्तर में हिमालय और दक्षिण में विंध्य पर्वतमाला से उद्गमित नदियों से भली भांति अपवाहित है। गंगा एवं उसकी सहायक नदियों यमुना नदी, रामगंगा नदी, गोमती नदी, घाघरा नदी और गंडक नदी को हिमालय के हिम से लगातार पानी मिलता रहता है। विंध्य श्रेणी से निकलने वाली चंबल नदी, बेतवा नदी और केन नदी यमुना नदी में मिलने से पहले राज्य के दक्षिण पश्चिमी हिस्से में बहती हैं। विंध्य श्रेणी से ही निकलने वाली सोन नद राज्य के दक्षिण पूर्वी भाग में बहती है और राज्य की सीमा से बाहर बिहार में गंगा नदी से मिलती है। मृदा उत्तर प्रदेश के क्षेत्रफल का लगभग दो तिहाई भाग गंगा की धीमी गति से बहने वाली नदियों से लाई गई जलोढ़ मिट्टी की गहरी परत से ढका है। अत्यधिक उपजाऊ जलोढ़ मिट्टी कहीं रेतीली है तो कहीं चिकनी दोमट। राज्य के दक्षिणी भाग की मिट्टी सामान्यतया मिश्रित लाल और काली या लाल से लेकर पीली है। राज्य के पश्चिमोत्तर क्षेत्र में मृदा कंकरीली से लेकर उर्वर दोमट तक है, जो महीन रेत और ह्यूमस मिश्रित है, जिसके कारण कुछ क्षेत्रों में घने जंगल हैं। जलवायु उत्तर प्रदेश की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी है। राज्य में औसत तापमान जनवरी में बारह दशमलव पाँच शून्य से सत्रह दशमलव पाँच शून्य सेंटीग्रेड रहता है, जबकि मई जून में यह तीस दशमलव पाँच शून्य से बयालीस दशमलव पाँच शून्य सेंटीग्रेड के बीच रहता है। पूर्व से एक हज़ार मिलीमीटर से दो हज़ार मिलीमीटर, पश्चिम 610 मिलीमीटर से 1000 मिलीमीटर की ओर वर्षा कम होती जाती है। राज्य में लगभग 90 प्रतिशत वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून जून से सितंबर तक होती है। वर्षा के इन चार महीनों में होने के कारण बाढ़ एक आवर्ती समस्या है, जिससे राज्य के पूर्वी हिस्सों में फसल, जनजीवन व संपत्ति को भारी नुकसान पहुंचता है। मानसून की लगातार विफलता से सूखा पड़ता है, फसल का नुकसान होता है। वनस्पति एवं प्राणी विज्ञान राज्य में वन मुख्यतः दक्षिणी उच्च भूमि पर केंद्रित है, जो ज़्यादातर झाड़ीदार है। विविध स्थलाकृति एवं जलवायु से प्राणी जीवन समृद्ध है। इस क्षेत्र में शेर, तेंदुआ, हाथी, जंगली सुअर, घड़ियाल के साथ साथ कबूतर, जंगली बत्तख, तीतर, मोर, कठफोड़वा, नीलकंठ और बटेर पाए जाते हैं। कई प्रजातियां जैसे गंगा के मैदान से सिंह और तराई क्षेत्र से गैंडे अब विलुप्त हो चुके हैं। वन्य जीवन के संरक्षण के लिए सरकार ने चंद्रप्रभा वन्यजीव अभ्यारण्य और दुधवा अभ्यारण्य सहित कई अभ्यारण्य स्थापित किए हैं।